Hey guys, hello, hi, सत श्री अकाल, नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में welcome है। और यहाँ मैं बना रही हूँ लंच लंच की तैयारी कर रही हूँ। मैंने टमाटो लिया हुआ है, ग्रीन चिल्ली, जिंजर, गार्लिक और ये वाइट वाला ऑनियन है, इसको भी मैं कट करके रेडी कर लूँगी। एक्चुअली वो ऑनियन जो होता है मेरा वो ख़त्म हो गया था तो मैंने ये वाइट वाला रखा था, ये यूज किया है। मैंने इन सबको ले लिया है और मैंने पनीर लिया हुआ है। मैं यहाँ पे मटर पनीर बना रही हूँ, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। I hope आपको पसंद आएगा। मैंने यहाँ पे दो ऑनियन लिया है मीडियम साइज का, इसको कट करके मैं ऐड कर दूँगी। इसमें थोड़ा सा मैंने जिंजर ऐड किया है, गार्लिक ऐड किया है, ग्रीन चिल्ली ऐड किया है और मैं साथ में इसका एक प्यूरी बना के रेडी कर लूँगी। Look at this is white onion का कितना अच्छा कलर आया है। ऑनियन का प्यूरी बना के मैंने साइड में रखा है, उसी में दो टमाटो मैंने ऐड किया बड़े साइज का, इसका प्यूरी बना के मैंने रेडी कर लिया है। और ये पनीर है, मैं इसको कट कर लूँगी क्यूब्स में। और मैंने मटर पहले ही बॉईल करने के लिए रख दिए हैं, मैं उन्हें हल्का सा बॉईल करके सब्जी में ऐड करूँगी। एक्चुअली मुझे यहाँ पे फटाफट से लंच बना के रेडी करना, उसके बाद बच्चे भी स्कूल जाएंगे और मैं बच्चों को छोड़ के हम लोग एक्चुअली मैं और मेरे हस्बैंड थोड़ा सा मतलब वो किचन का मुझे सामान लेके आना जो हर महीने आता है, थोड़ा डी मार्ट भी जाना है, उन लोगों को छोड़ने के बाद मैं डी मार्ट जाऊंगी। पनीर यहाँ पे देखिए कट हो चुका है, मैंने छोटे छोटे पीसों में कट किया है। पैन लिया है, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल उसमें ऐड किया और हल्का सा मैं इसको फ्राई कर लूँगी पनीर को। कच्चा सब्जी में अच्छा नहीं लगता है और ये मिनटों में फ्राई हो जाएगा। गोल्डन ब्राउन होने तक हमको ये फ्राई करना है। देखिए इसमें कलर आ गया है, सिर्फ मुझे इतना ही फ्राई करना है ये, और मैं इसको अभी साइड में निकाल दूँगी। लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया है ना। पनीर बन के मेरा यहाँ पे रेडी हो गया है। मैंने यहाँ कुछ खड़े मसाले लिए हैं, काली मिर्च, लौंग, बड़ा इलायची, छोटा इलायची और जीरा। इन सबको मैं उसी ऑयल में ऐड कर दूँगी। पनीर को मैंने इसमें ही फ्राई किया था और मैं इसी में इसको ऐड कर दूँगी। ऑनियन का प्यूरी मैं इसमें ऐड करूँगी फर्स्ट, और इसको पका लेना है कुछ मिनट के लिए, हमें स्लो गैस पे सौटे कर लेना है। और ये पनीर का सब्जी सब्जी इस तरीके से मिनटों में बन के रेडी हो जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आप ज़रूर से बनाइएगा, आपको पसंद आएगा। यहाँ पे ऑनियन का प्यूरी रेडी हो चुका है। अभी मैं टमाटो का भी इसमें ऐड कर दूंगी और इसके साथ हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं। खड़े मसालों में आप तेज पत्ता भी ऐड कर सकते हो, दालचीनी ऐड कर सकते हो, मैंने वो सब ऐड नहीं किया है। और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। कुछ मसाले मैं इसमें ऐड करूंगी, रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, धनिया पाउडर, इन सबको हमें अच्छे से पका लेना है, एक पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। सारे मसाले अच्छे से पक जाने चाहिए। और ये इसका छींट पूरा ऊपर आ रहा था, इसलिए मैंने ढक कर के पकाया, पूरा मेरा गैस गंदा हो गया था। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, ग्रेवी हमारा रेडी हो गया। मैं इसमें मटर ऐड कर दूंगी। मैंने एक कटोरी मटर लिया हुआ है यहाँ पे, और ये मैंने बॉईल कर लिया था, हल्का ही बॉईल किया था, ज़्यादा बॉईल नहीं किया था। मटर के साथ मैं पनीर भी इसमें ऐड कर दूँगी और इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से। और मैंने इसमें थोड़ा पानी भी ऐड किया था। एक्चुअली ये सब्ज़ी हमें राइस के साथ खाना था, तो थोड़ा ग्रेवी वाला ये सब्ज़ी मैंने बना के रेडी किया था। आप इस सब्ज़ी को पूड़ी के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये। मैंने यहाँ पे थोड़ा गरम मसाला ऐड किया और अभी ढक कर के दो तीन मिनट के लिए हमें ये पका लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, आप ज़रूर से बनाइएगा। होली पे अपनी फैमिली के लिए बना सकते हो लंच में। देखिए कितना अच्छा ऑयल ऑयल ऊपर आ गया है, सब्जी बिल्कुल पक चुका है, रेडी हो चुका है। मैं इसको साइड में रख दूंगी और फटाफट से मैं राइस बना के खाना खा के फिर मैं बच्चों को स्कूल भेज दूंगी। लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया है ना सब्जी का। मैं इसको सर्व करके साइड में रख दूंगी। देखिए कितना अच्छा एक ग्रेवी वाला सब्जी बन के रेडी हुआ है। मैंने इसमें थोड़ा ही पानी ऐड किया था, फिर भी ये थिक हो गया है। मुझे ऐसा ही सब्जी चाहिए था राइस के साथ। लुक एट this, कितना अच्छा लग रहा है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी, आप ज़रूर से बनाइएगा। यहाँ पे सब्जी बन के रेडी होगी। मैंने गार्निश किया है जिंजर के साथ। लुक एट this, कितना अच्छा लग रहा है ना। और मैंने राइस भी बना लिया था, तो अभी मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ फटाफट से। बच्चों को खाना दे देती हूँ, हस्बैंड को मैं खुद भी खा लूँगी। उसके बाद एक दो काम किए थे, क्योंकि सुबह में हज़ारों काम हो जाते हैं। वैसे भी बच्चों के स्कूल चालू हैं, मेरे बच्चे थोड़े लेट से ही स्कूल जाते हैं, मैं इसलिए सुबह में ही सारे काम कर लेती हूँ जल्दी उठ के। और ये देखिए वन बाइट आपके लिए, पहला बाइट एंजॉय कीजिए। और यहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट सारा काम सुबह का कर लिया था, कपड़े धो के भी रखे थे, तो मैं अभी इन्हें जाने से पहले डाल दूँगी। मैं यहाँ पे रेडी हो चुकी हूँ, बच्चे भी मैंने रेडी कर दिए हैं, बस मुझे उनको कॉम करना, दोनों लग रहे हैं सॉक्स वगैरह पहनने में। मैं इतने इन कपड़े इनको डाल दूँ, थोड़ा सा टाइम था, ट्वेल्व थर्टी पे बच्चे स्कूल जाते हैं। और फिर मतलब मैं ये सारा करके जल्दी से उनको स्कूल भेज दूँगी।
इसी तरीके से सारे काम मैनेज हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी जल्दी रहता है। सुबह मेरे पास बहुत सारे काम रहते हैं। अब यहाँ पे मैंने सारे कपड़े डाल दिए हैं और ये देखिए आज दोनों का फाइट हो रहा है, दोनों को मूड कुछ अच्छा नहीं है, दोनों गुस्से में एक दूसरे को मार रहे हैं बस। और दोनों भाई रेडी हो गए हैं, दोनों ने शर्ट पहना, अभी यूनिफॉर्म नहीं है इनका। ये देखिए दोनों का मस्ती चालू है यहाँ पे, एक दूसरे को गुस्सा कर रहे हैं। देखिए बच्चे रेडी हो गए और देखिए ट्वेल्व थर्टी हो रहा है, मैं भी यहाँ पे रेडी हो जाऊंगी और बच्चों को छोड़ देंगे। उसके बाद हम लोग बाइक से डी मार्ट जाएंगे थोड़ा सा सामान लेने के लिए। अभी होली भी आ रहा है तो सामान मेरा ख़त्म भी हो रहा था, सारा ही जो रहता है ऑयल है, दाल राइस है, मतलब बहुत सारा सामान रहता है, कुछ मसाले हैं मेरे सारे ही ख़त्म हो रहे थे तो मैं वो जाके ले आऊँगी। दोनों बच्चों का बैग स्कूल तक हम लोग ही लेके जाते हैं, मैं जाती हूँ तो मैं लेके जाती हूँ, मेरे हस्बैंड जाते हैं तो वो भी इस तरीके से लेके जाते हैं। एक्चुअली बैग बहुत हैवी हो जाते हैं और बाहर बहुत धूप होती है तो बच्चों को नहीं दे सकते, इतने बड़े हैं बैग। और मैं यहाँ पे आ चुकी हूँ डी मार्ट में, हम दोनों, और मैं यहाँ पे कुछ सामान ले लूँगी। और मेरे बड़े बेटे का बर्थडे भी आ रहा है, कुछ चॉकलेट भी लिया था मैंने उसके लिए, बैलून्स वगैरह भी लिया था। और हम लोग उसके कपड़े भी लेने वाले थे बट वो हमको अच्छे नहीं मिले, इसलिए कपड़े हम लोगों ने नहीं लिए, कुछ ओनली सामान ही लिया था जो भी किचन का होता है। I hope आपको ये पसंद आएगा। मैंने चॉकलेट लिया है अपने बेटे के बर्थडे के लिए, उन्नीस मार्च का उसका बर्थडे होता है, पूरा एट इयर्स का हो जाएगा। और ये मेरा सारा शॉपिंग हो गया है और अभी हम घर पे वापस जा रहे हैं। थोड़ा सा मैं आपको दिखाऊंगी मैं क्या-क्या सामान लेके आई। I hope आज का ये blog आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये blog आपको कैसा लगा, recipe आपको कैसी लगी। मैं ये सब सामान लेके आई थी और सब भी था, पूजा का भी था, ऑयल वगैरह मैंने सब वो एक बैग में भर के रखा है। यहाँ पे ये बेसन है, ये रायते वाला बूंदी है, ये छोले हैं, चाय की पत्ती है और इस तरीके का कुछ सामान है। ये मटर हैं, सफ़ेद वाले मटर होते हैं, कुछ सोयाबीन्स हैं यहाँ पे।